वेल्कम टू मैं क्लास नमस्ते श्टुडन बच्चों आज हम कक्षा आठ्वी की पुरक पाठ्टे पुस्तक भारत की खोजकार दिन करने जारें जिसमें हम चप्टर नमबर पाच्वा पढ़ेंगे जिसका शिर्षक है नई समस्याई नई समस्याई इस पाठ का ये सेशन नमबर दस्वा है इसके पहले भागों में हमने देखा कि जब मुगर सामराज्य का आउरंगा जेप की मुर्तियों के बाद महराटा सामराज्य ने भारत पर अपना अधिनस्तर स्थापित कर लिया था उ और आल इंडिया पराजित कर दिया तथा फिर वो भारत पर आकरमन करने के लिए और भारत के बहुत सारे प्रांतों पर उन्होंने अपना शाषन स्थापित कर दिया था आगे लेखक और कौन-कौन सी समस्याईं का वर्णन करने वाले है इसको हम पढ़ेंगे इसके अगले परिचदों में दबा दिया और उनको कोई प्रभाव न परसगा अब लेकर कहड़े कि उस समय एक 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 करके भारत पर बहुत सारे सामराजिय स्थापिन हो रहे थे और इनके इस विद्रहों के भावनों में भारत मर आतंक चाया होता और ऐसे में अंग्रेज जीत गए थे माराटा अन्य चोटे मटे सामराजियों को उन्होंने हरा दिया था और सारे अंग्रेज सामराजियों ने भारत पर आतंक चाया होता और उस समय सामाने जो जनता थी वह उस आतंक से त्राशित हो गए थी और उसमें से बहुत सारे चोटे मटे अनेक लोग थे उस आतंक का विद्रहो लेकिन घटनाओं की बाडने उन्हें दबा दिया और उनका कोई प्रभाव न पड़ा जो अंग्रोजों का विद्रो करना चाहते थे लेकिन अंग्रोजों का शासन इतना बड़ चुका था कि उनके खिलाब उठे में आवाज को दबा देते थे अब देखे इस आतं के खिलाब उनके मन में आंग्रोजों के शासन के खिलाब मन में बहुत उत्सुकता थी वो स्वतंत्रता चाहना चाहते थे और ऐसे उत्सुकत वेकितियों में एक जिग्यासा बड़ी वेकिती थे और वो थे महाराजा रंजित सिंग वे जाट सीख थे जिनोंने पंजाब में अपना सामराज कायम किया बाद में यह सामराज कश्मिर और सरहदी सुबे तक फैल गया अब महाराज रंदिक सिंग जो जाट सीख थे उन्होंने पंजाब पर तो अपना आधिकार जमा लिया था लेकिन दिरे-दिरे वह कश्मिर और सरदी सुबे तक उन्होंने अपना सामराजर फैला दिया था अपनी कमजोरियों के पाउजित वह एक अध्भूत वेक्ति था वह अत्यनत मानविय था उसने एक राज्य और शक्तिशाली सेना का निर्मान किया फिर भी वह खुन खराबा पसंद नहीं करता था अब देखिए वह उनमें मानविय गुन थे वह किसी भी प्रकार का योधक मे जो खुन खराबा होते थे उसके खिलाब थे वह शक्तिशाली सेना नायक भी थे सेना का निर्वान उन्होंने किया था और किसी प्रकार का आक्रमन करना खुन खराबा करना इन सारे चिदों से वह दुर रहा करते थे जब इंग्लेंड में चोटे मोटे चोरों को भी मोत की सजा भोगने परती थी उसने मोत की सजा बंद कर दी अब देखिए इंग्लेंड में चोटे बड़े चोरों को भी किसी भी प्रकार का आम अगर गलती करते हैं तो उनको मोत की सजा सुना दिया जाती थी लेकिन रंजित सिंगिनों ने क्या खिया था हूँ उसी समय पर लोगों की मोज की सजा देना फासिक की सिख्ष्या देना यह सजा उन्होंने बंद कर दी ती चाहे जुर्म कितना ही छोटा हो या बड़ा हो उन्होंने किसी भी प्रकार के वेक्ति को जुर्म के खिलाब या जुर्म के लिए जो फासे की सिस्या दी जाती थी वो बंद कर दी युद्ध के सिवाए उसने कभी किसी की जान नहीं ले गर्चे उसकी जान लेने की कोशिश एकादिक बार के गई अब देखे वसिफ युद्ध के समय ही जो विद्रो करने वाले जो विरोदक होते थे आक्रमन करने वाले थे उनके साथ ही वो युद्ध में हमला करता था लेकिन इसके सेरवाय उन्होंने कभी किसी की जानने ली बलकि उसके उपर बहुत बार आक्रमन हुआ था उसका शासन जो था निर्देता और दमन से मुक्त था एक दूसरा पर कुछ और ही धंका भारतिय राजनेता आप देखो यहाँ पर लेकक ने पहले पंजाब के जाट सिख का वर्णन किया है अब और एक राजनेता का लेकक वर्णन कर रहा है वहे एक अलग ही धंका भारतिय राजनेता है जिसका नाम है राजपुताने में जैपूर का सवाई जैसिंग उसका समय कुछ और पहले था और उसके मृत्यू 1743 इस वी सन में हुई थी वह आउरंग जेब के मृत्यू के बाद होने वाली उतल पुतल के समय हुआ था अब देखी उसका समय जो था वह आउरंग जेब के मृत्यू के बाद भारत में जो उतल पुतल मच हुई थी उस समय का वह समराट था वह इतना चतूर और अवसरवादी था कि एक के बाद एक लगने वाले धकों और परिवर्तनों के बावजूद भी बचा रहा अब देखी उस समय अउरंग जेब के मृत्यू के पचात बहुत छोटे मोटे हैं आक्रमन कारी भारत पर आक्रमन कर रहे थे लेकिन वह बहुत सारी धकों को और परिवर्तनों को बदलाओं को स्विकार करते हुए अपने सामराज्यों को अपने अधिनिस्तर रखते हुए उसे बचाता अधिका शासक के रूप में कारिया कर रहा था वह बादुर योध्धा और कुशल राजनाईक तो था ही इससे बढ़कर वह गनितग्य खगोल विग्यानी और नगर निर्मान करने वाला था और उसके दिल्चस्पी इतियास के अध्यन में थी अब देखे जो राजा होती है उनका अधिकतर जो ध्यान होता है या दिल्चस्पी किसमी होते है कि राज दरबार में राजनितिक शेत्र में होता है जैसे कि हम किस प्रकार से राजनितिक शेत्र में कारे करे किस प्रकार से आक्रमन किया जाए या युद्धनिती किस प्रकार से की जाए इन सारी चीजों में उनका उनकी दिल्चस्मी रहते लेकिन एकमात्र के वल इसे राजा थे जिने वह महान युद्धा तो थे ही राजनितिक भी थे वह लेकिन उसके साथ साथ उनकी दिल्चस्मी इतियास के अध्यन में गरितग्य थे गनित के विध्वान माने जाते थे खोगोल विज्यानी भी वह माने जाते थे तर्था निर्मान करने वाले एक विशेश व्यक्ति के रूप में उनकी ख्याती थे जैसिंग ने जैपूर, दिल्ली, उज्यान, बनारस और मतुरा में बड़ी-बड़ी वेदिशालाय बनाएं अब देखें समय के अनुसार परिवर्तन होना चाहिए सामाजिक परिवर्तन होने चाहिए अब उसके अनुसार वह बहुत सारे नई-नई चीजों की निर्मिती अपने राज्यों के अधिनस्त कर रहा था उसने जैपूर, दिल्ली, उज्यान, बनारस और मतुरा में बड़ी-बड़ी वेदिशालाओं की निर्मिती की उसने जैपूर नगर बसाया, उसने उस समय के कई इरोपे नगरों के नक्षे एकटे किये और फिर अपना नक्षा खुद बनाया अब देखी उसे जब जब पूर नगर के निर्मिती करनी थी तो उस समय बहुत सारी इरोपे नगरों के नक्षा उसने अपने साथ पास इकटे के उसका संग्षिप्त से अध्येन किया और संग्षिप्त के अध्येन करने के बाद ही उसने फिर से अपना नया खुद का नक्ष पुरानी एरोपेय नगरों के कई नक्षे जैपूर के अजयब घर में सुरक्षित है, कि जैपूर में जो अजीबों घरे बनाये हुए, उसमें पुरानी एरोपेया नगरों के नक्षे आज भी देखने को मिलते है, जैपूर नगर की योजना को अब भी नगर निर्मान का आदर्श समझा जाता है कि देखो जैपूर नगर की जो रचना की है जो निर्मिती की है आज भी वह अद्बूत रचना के रूप में जान्या जाते है लगातार युद्धो और दर्बारी शडियंत्रों की बीच अक्सर खुद उल्जे रहने पर भी जैपूर ने बहुत कुछ किया जैपूर ने की मुरुत्यू के केवल चार वर्ष पहले नादिर्शाह का अक्रमन हुआ भारतिय इत्यास के सबसे अधिक अंदकार मैं यूग में जब उतल पुतल युद्ध और उपद्रों में माहोल भरा था राजपुताने के ठेट सामन्ति वातावरण में जैशिंग ने वेग्यानिक की तरह उठकर काम किया और यह बात भहुत महत्वपुर्ण है मतलब देखी किसी भी प्रकार के वांश परंपरागत जो सामरत है वो उसके पास नहीं था फिर भी इत्यास के अंदकार युद्ध जीवन बताते समय जब उतल पुतल युद्ध के ख्षेतर में मच रहे थी और अंग्रेजों के शासन तता नादिर्शा के शासन आधिसे जो उपद्रों मच रहता उनके इस महोल में भी उसने इस प्रकार की एक वेग्ध्यानिक संशोदक के रूप में सामाजिक परिवर्तन लाने के कोशिस की और यह बात भहुत ही महत्वपुर्ण मानी गई देखते इन परिच्चेदों में आये वे कुछ कठीन शब्दों का अर्थ इसके पहले सेशन में जो परिच्चत हमने पड़े उससे संब्दित कुछ प्रश्ण उतर देख लेते हैं प्रश्ण पहला है कि आउरंग जेप कैसा शाह सकता इसके प्रश्ण के आपको चार अलग अलग विकल्प दिये हैं पहला विकल्प है क दयालू दूसरा है ख संस्क जोड़ और कटर उत्तर का विकल्प होगा घर आगे का प्रश्ण भारति समाच औरंग जेप के विरुद्ध क्यों हो गया उत्तर के विकल्प है कर राजनितिक नितियों के कारण ख संस्कृति का आनादर करने के कारण ग हिंदों की विरुद्धर नितियों होने के कारण या घ जजियाकर के कारण अब देखो औरंग जेप ने क्या किया था बहुत सारे जजियाकर लोगों के उपर लगाये थे जो धार्मिक संदर्ब में थे तो इसका उत्तर होगा घ जाने पर लगाया जाने वाला कर ग सरकार के नियम तोड़ने पर लगने वाला कर या घ धार्मिक कार्यों पर लगाया जाने वाला कर तो इस प्रश्ण के उत्तर का विकल्प होगा घ धार्मिक कार्यों पर लगाया जाने वाला कर आगे का प्रश्ण है, मराठो का सेना नायक कौन थे? उत्तर के विकल्प है कर रंजीत सिंग, नादिर शाहा, ग दास, ग चत्रपती शिवाजी तो उत्तर का विकल्प क्या होगा? कौन थे मराठो के सेना नायक? चत्रपती शिवाजी महाराज, वेरी गूड, तो इस उत्तर का विकल्प कौन सा है? घ, आगे का प्रश्ण है, शिवाजी की युद्ध पद्धती क्या थी? देखते हैं, उत्तर की विकल्प में कौन-कौन से उत्तर दिया है? क, प्रतेक्षे रूप से सामना करना, घ, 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 तिरंदाजी द्वारा, या घ, चापामार पद्धती द्वारा अब देखें, यहां पर जो उत्तर है, वो समान लगए, जैसे कि घोडों पर सवार होकर उद्ध करना ही, अभी शिवाजी महाराज की उद्ध की पद्धती थी, और दूसरी कौन से है? चापामार पद्धती द्वारा अगला प्रश्ण है, मुगलों का आर्थिक धाचा क्यों चर्माराने लगा? प्रश्ण है, चर्माराने लगा, या लगे, यहां पर शब्द होगा उत्तरे शासन सत्ना टुकडों में बटना, ख, देश का कोश कम होना, ग, किसानों और गरीबो द्वारा मुगल सामराज्यक का विरोत, या ग, इन में से कोई नहीं तो मुगलों का अर्थिक धाचा चर्माराने के पीछे क्या कारण था? कि किसानों और गरीबो द्वारा मुगल सामराज्यक का विरोत किया गया था, तो उत्तर का विकल्पका सही आगा अंसर ग तो बच्चो इस प्रकार हमने लेखक के द्वारा बताएं गए कि किस प्रकार भारत पर नहीं नहीं, आकरमन के द्वारा नहीं समस्यां का आना जाना चालो था और अब इसके आगे जब अंग्रेजों के द्वारा जो कमपणी के रूप में व्यापार के रूप में आये थे और अंग्रेजों ने पुरह भारत पर वर्चर स्थापित कर दिया था इसका वनन हमने अब तक पड़ा आगे लेखक और भी बहुत सारी जानकरे हमें देने वाले हैं उसको हम पड़ेंगे इसके अगले भागने